नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. इस वक्त मैं मौजूद हूँ सात नंबर तुगलक रोड। सात नंबर तुगलक रोड ये वही है जहाँ पर sharad yadav जी का बंगला था और यहाँ sharad yadav जी के बंगले को अब जो है खाली करवा दिया गया है। इकतीस मई तक का जो है उन्हें टाइम दिया गया था सुप्रीम कोर्ट से और हाई कोर्ट से भी, हाई कोर्ट से उन्हें टाइम दिया गया था और जो अब ये बंगला खाली हो चुका है। आप देख सकते हैं किस तरीके से उनकी जो बोर्ड वगैरह है इस सामने हटा दिया गया है, उखाड़ दिया गया है। किस तरीके से इनके बंगलों का जो खाली करवाया गया है वो आप सामने देख सकते हैं सीधी सीधी तस्वीरें कि यहाँ सामने उनके नाम का बोर्ड था, उसको भी उखाड़ दिया गया है, हटा दिया गया है। सोचिए कितने कद्दावर नेता थे वो sharad yadav जी और किस तरीके से उन्होंने अपनी पार्टी को मजबूती से पकड़ रखा था और मजबूती से काम करते थे। आपको मैं सामने दिखाती हूँ, इसी तरीके से मैं अंदर जा रही हूँ, आप सामने देख सकते हैं sharad yadav जी का यहाँ पे आप पोस्टर, ये फोटो लगा हुआ है छोटा सा, आप देख सकते हैं कितने कद्दावर नेता थे sharad yadav जी। लगातार समाज की बात करते थे, लोक और समाज के लिए काम करते थे, उसी समाज ने आज उनका साथ नहीं दिया। आप सीधे तौर पे ये तस्वीरें देख सकते हैं किस तरीके से यह वीराना पड़ा हुआ है, किस तरीके से यह पेड़ वेड़ सब टूटे पड़े हैं। एक बंगलो जिसमें sharad yadav जी रहते थे, जिसमें चहल पहल रहती थी, अब वो एक वीरान खंडर की तरह बन चुका है। क्यों बन चुका है? क्योंकि हमेशा से कद्दावर नेता रहे हैं sharad yadav जी और हमेशा शोषित, पीड़ित, वंचित लोगों के लिए आवाज़ उठाते रहे हैं। आप सामने देख सकते हैं किस तरीके से बंगलो अब खंडर बन चुका है। सामने सारी तस्वीरें आप देख सकते हैं, सारे टू-, टूटे हुए पेड़ पड़े हैं, सामने कचरा भी यहाँ जमा हो चुका है। सामने सीधी सीधी तस्वीरें हैं, ये दीवार भी तोड़ दी गई है। एक बंगला जिसमें वो रहते थे अब उसे खंडर में तब्दील कर दिया गया है। अब आप ये देखिए किस तरीके से सदन के जो सदस्य भी नहीं है, लाल कृष्ण आडवाणी हो चाहे मुरली मनोहर जोशी हो, सदन के सदस्य नहीं है, फिर भी वो अपने बंगलों में बैठे हुए हैं और उनको बंगलो मिला हुआ है। यहाँ पे कुछ लोग मौजूद भी हैं, अगर कोई बात करना चाहेगा तो मैं उनसे बात भी करूँगी। मगर आप ये देखिए किस तरीके की तस्वीरें हैं, सीधा-सीधा मैं आपको दिखा रही हूँ। कितने कद्दावर नेता थे, उनकी विचारधारा जो थी वो फूले अंबेडकर पेरियार की विचारधारा थी। लगातार सोशल जस्टिस की वो बात करते थे, दलित, शोषित, पीड़ित, वंचित लोगों की वो बात करते थे, लगातार ऐसे समाज के लिए काम करते थे जिनके साथ अन्याय होता है और ऐसे अन्याय की आवाज़ उठाने वाले व्यक्तियों के साथ क्या होता है आप देख सकते हैं सीधे सीधे किस तरीके से एक खंडर में तब्दील हो चुका है। एक बंगलो था जिसमें लोग रहते थे, चहल पहल रहती थी। लोगों से मेरा मतलब ये है कि यहाँ पर sharad yadav जी रहते थे, जो यहाँ पर रहते थे। अब मुझे रहते थे बोलना पड़ रहा है क्योंकि अब उनसे ये बंगलो खाली करवा लिया गया है। आप सामने देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे कचरा वचरा भी पड़ा हुआ है। लगातार यहाँ पे ऐसा लगता है कोई पार्टी मनाई गई है। पिज़्ज़ा के बॉक्स पड़े हुए हैं, बॉटल्स पड़ी हुई हैं। सामने दिखा दीजिए, उनका ये बंगलो था, सोचिए, जिसमें वो sharad yadav जी रहते थे। एक इतने अच्छे नेता थे जो हमेशा सोशल जस्टिस की बात करते थे, लोगों के जनहित की बात करते थे, दबे शोषित पीड़ित वंचित लोगों के लिए हमेशा आवाज़ उठाई। उनका हर शरीर का अंग अंग और एक एक टुकड़ा सिर्फ और सिर्फ समाज के लिए काम करने में लगा है। अब लगातार मैं आपको ये तस्वीरें दिखा रही हूँ क्योंकि उनकी विचारधारा जो है वो पेरियार फूले और अंबेडकर की विचारधारा है। ऐसी विचारधारा वाले लोगों के साथ क्या किया जाता है आप देख सकते हैं, आखिर ऐसा क्यों होता है। इसी तरीके से मायावती अपने बंगलों में जब रहती थी उनसे भी बंगलों खाली करवा लिया गया। अब जो वहाँ पे चीफ जस्टिस रहते हैं। इसी तरीके से रामविलास पासवान जी थे जो हमेशा सोशल जस्टिस की बात करते थे, लोगों के हित की बात करते थे, समाज की बात करते थे और इसी तरीके से वो भी कद्दावर नेता हैं और उनका भी बंगलो जो है खाली करवा दिया गया। लगातार वहाँ पे, वहाँ की भी मैं तस्वीरें आपको दिखाऊंगी। इसी में आप देखेंगे कि मैं जब वहाँ पे पहुँची तो वहाँ पे जो अब नया स्टाफ आ चुका है उसने गेट बंद कर दिया, मेरे मुंह पर गेट मार दिया। सोचिए, वो सिर्फ एक हम शॉट ले रहे थे, वो शॉट भी नहीं लेने दिया कि हम थोड़ी तस्वीरें ले सकें और देख सकें। उन्होंने वो देखने भी नहीं दिया। कहते हैं कि जो अब नए साहब आए हैं उनका हुक्म मिला हुआ है कि इस तरीके की कोई भी मीडिया आए तो उसके सामने यहाँ पे मुंह पे दरवाज़ा मार दो और दरवाज़ा बंद कर दो, ऐसा उन्होंने हमें बताया। कह रहे कि इससे पहले जो मीडिया वाले आए थे उन्होंने कुछ छाप दिया था पेपर में। रामविलास पासवान के बंगलों की मैं बात कर रही हूँ। वहाँ पे जब मैं पहुँची तो उनका जो नया स्टाफ जो वहाँ पे, अ, आ चुका है तो वो ये बताता है कि हमें ऐसा ऑर्डर मिला हुआ है साहब से, जो नए साहब आ चुके हैं अब बंगलों में, उनसे ऑर्डर मिला है कि कोई भी मीडिया वाला आए या फ़ोटो ले तो उसको लेने मत देना। कि यहाँ पर इस तरीके की, आप सोचिए, राजनीति होती है किस तरीके से। जो सदन के सदस्य भी नहीं हैं, मुरली मनोहर जोशी हो चाहे लाल कृष्ण आडवाणी हो, सदन के सदस्य नहीं भी होते हुए उन्हें बंगलो मिला होता है क्योंकि वो एक पार्टी में रह के पार्टी के बात करते हैं, उनके ही हितों की बात करते हैं, उन्हीं की जबान बोलते हैं, इसलिए उनको बंगलो मिला होता है। लेकिन वहीं रामविलास पासवान हो चाहे sharad yadav जी हो, अगर लोगों की और समाज के हित की बात करते हैं तो उनके साथ किस तरीके से किया जाता है आप सामने देख सकते हैं। और अभी आपको मैं बताऊं, इसी तरीके से जब sharad yadav जी ने लोगों के हित में बात करते हुए, अ, 2017 में जब उन्होंने ऐसा काम किए तो 2017 में उन्हें अयोग्य बता दिया गया, पार्टी के अयोग्य बता दिया गया। सोचिए, पार्टी के लोगों ने उन्हें ये कहा कि आप इस पार्टी के लायक नहीं हैं। क्यों लायक नहीं है? क्योंकि वो शोषित लोगों की बात करते हैं। जो भी इस समाज में शोषित लोगों की बात करता है, S C, S T, O B C, minority वर्ग की बात करता है, तो उसके साथ क्या किया जाता है आप देख सकते हैं। उसका बंगलो छीन लिया जाता है, उसका सामान घर से बाहर फेंक दिया जाता है, उसको लात मारकर पार्टी से निकाल दिया जाता है। अगर आप उनके हित की बात, अगर उन्हीं के मन की बात करेंगे तो आपको बंगलो भी मिलेगा, आप उस बंगलों में बैठ भी सकते हैं और आपको सारी जितनी सुविधाएं आपको मिलनी चाहिए एक नेता को सदन में रहते हुए, वो सब आपको मुहैया करा दी जाएगी। लेकिन यही ऐसा ही दुर्व्यवहार किया जाता है उन लोगों के साथ जो समाज के हित की बात करते हैं, जो अपने एक एक अंग को, एक एक पुर्जे को तोड़ देते हैं समाज के हित के लिए। आज वो समाज भी उनसे कटने लगता है। आज कोई भी जो है उनकी उनकी बात नहीं कर रहा है, उनके लिए हित में खड़ा नहीं हुआ है, ना ही उनके लिए कोई आवाज़ उठा रहा है। लेकिन उन्होंने समाज के लिए आवाज़ उठाई। कितनी बड़ी बात है कि कोई नेता एक पार्टी में होके शोषित लोगों की, S C, S T, O B C वर्ग के लोगों की बात करता है, लेकिन वहीं उनके साथ खड़े होने वाला कोई नहीं है। कितनी दुविधा है हमारे देश की, क्योंकि ऐसा समाज जो जागृत नहीं है, जो अखबार टीवी सिर्फ ऐसा नेशनल मीडिया को देखता है, जो सिर्फ भांड की तरह चिल्लाते हैं, उस मीडिया को देखता है और उन्हीं की बात करता है और एक पार्टी और समाज की बात करता है। वहीं अगर आप सोशल मीडिया पे देखिए किस तरीके से इनकी तस्वीरों को भी नहीं दिखाया होगा, शरद कुमार जी के अपोजिट बोला जा रहा है, नेगेटिव पॉइंट्स दिए जा रहे हैं, बताया जा रहा है कि वो अयोग्य थे, इस तरीके से करते थे, इसलिए उनका बंगलो खाली करवा दिया गया, वगैरह वगैरह। आप देख सकते हैं नेशनल टीवी पे किस तरीके से भांड मीडिया चिल्ला के बता रहा है। लेकिन जो सच्चाई है वो ये है कि उन्होंने हमेशा विचारधारा जो उनकी रही है sharad yadav जी की, फूले अंबेडकर पेरियार की विचारधारा वाले वो थे, इसीलिए उनकी विचारधारा पे वार किया गया। लेकिन एक सच्चाई ये भी है कि आप किसी व्यक्ति को मार सकते हैं, उसके विचारों को नहीं मार सकते हैं। ये बहुत बड़ी बात है। उनके विचार आज भी वही हैं और आज भी जो एक एक पुर्जा उनका टूट चुका है समाज के लिए और समाज के हित में ही आज भी वो खड़े हुए हैं और अकेले लड़ाई लड़ रहे हैं। इसी तरीके से मेरे सहयोगी धर्मेंद्र के साथ आप देखते रहिए JANHit AWAZ. मैं पूजा, नई दिल्ली।